नमस्कार। आप लोगों को याद होगा कि हम लोग अंतिम वीडियो में बलबन के बारे में पढ़े थे। आज हम उसी से आगे चलेंगे। हमने अभी तक देखा है कि एक ऐसा सुल्तान जिसने लौ एवं रक्त की नीति जैसे स्ट्रोंग नीति को चलाया, उसकी मृत्यु पुत्र वियोग से हो गई। हम लोगों ने यह भी देखा था कि उसके बेटे मोहम्मद शाह किस तरह मंगोलों द्वारा मारा गया और अपने दूसरे बेटे जो कि काफ़ी नालायक था बुगरा खां, उसको उत्तराधिकार बनाने के लिए इसने निमंत्रण भी दिया, परंतु वह उसे नहीं स्वीकारा। उसके बाद उसने अपने पोते मोहम्मद शाह के बेटे शहजादा मोहम्मद के बेटे कैखुसरो को अपना उत्तराधिकारी चुना। ये सारी चीज़ें हम लोग समझ चुके हैं। यदि आप वो वीडियो नहीं देखें तो इसके पिछले वीडियो में हमने आपको बताया है, उसको जाके आप देख सकते हैं। सन बारह सौ सतासी ईस्वी में बलबन की मृत्यु हो जाती है और इसके मरते ही सिंहासन के लिए षड्यंत्र चालू हो जाते हैं। जब ये मरता है उस समय हक के हिसाब से कैखुसरो को सुल्तान का पद मिलना चाहिए, परंतु दिल्ली का एक कोतवाल होता है जिसका नाम फखरुद्दीन मोहम्मद होता है, वो षड्यंत्र करके या कूटनीति का उपयोग करते हुए उसे मुल्तान की सूबेदारी थमा देता है और सुल्तान का पद बुगरा खां के बेटे kaikubad को दे देता है। हमने आपको बताया था कि जब बलबन शासक बना था तो उसका मानना था कि सारी नशीली और फालतू के चीज़ों को त्यागना ही राजधर्म के लिए सही है। उसी तरीके से उसने उसके कड़े देख रेख के और संरक्षण में ये पला बढ़ा था kaikubad. इसे महिलाओं और दारू शराब की भनक भी नहीं थी, परंतु जब ये सुल्तान बना तो इसी का इस्तेमाल किया फखरुद्दीन मोहम्मद का दामाद जिसका नाम निज़ामुद्दीन था। उसने इसे महिलाओं और दारू शराब में लिप्त कर दिया और सत्ता की वास्तविक बागडोर खुद अपने हाथों में नायब बनकर ले लिया।
इस बात को समझाने के लिए हमने बताया था कि बंगाल में कौन था लखनौती पर बुगरा खां। बुगरा खां ही का ही बेटा हुआ करता था ये kaikubad. इसे समझाने के लिए वो वहाँ से दिल्ली की ओर चला और यमुना नदी के किनारे इन दोनों की मृत्यु मिलन हुई, उसमें इसको समझाया। जब ये सारी नशीली चीज़ें और इस वक्त भोग विलासता से उबरा, निज़ामुद्दीन के द्वारा फंसाए गए जाल से ये जब उबरा, तब निज़ामुद्दीन को ये कहा कि आप मुल्तान पे जाओ, सुल्तान के ये काम हम करेंगे, परंतु वह नहीं माना तो इसे निज़ामुद्दीन को जहर देकर kaikubad ने मरवा दिया। समय बीता, आगे समय चलते गया, यही kaikubad किलोखरी की भी स्थापना करी। किलोखरी की स्थापना के बाद क्या हुआ कि तामर खां के नेतृत्व में बंगाल पर आक्रमण होने लगे, बंगाल कर पंजाब पर फिर मंगोलों ने आक्रमण करना शुरू कर दिया। इसी के शासनकाल में हुआ था। उसको किसी तरह विद्रोह को दबाया, उन लोगों को खदेड़ दिया गया शाही सेनाओं द्वारा, सल्तनत की शाही सेनाओं द्वारा। लेकिन सब समय आगे बढ़ा। आगे इसने क्या किया कि अपने सेनापति के रूप में एक गैर तुर्क मुसलमान जिसका नाम Jalaluddin Firoz Khilji था, उसको इसने सेनापति नियुक्त कर दिया। जैसे ही पता चली अन्य तुर्कों को कि ये सेनापति एक गैर तुर्क है, तो उन लोगों में थोड़ी सी असंतोष आ गई और सुल्तान से वो लोग बदला लेने के बारे में सोचने लगे। अभी वो लोग इससे बदला लेने के बारे में सोच ही रहे थे kaikubad से कि kaikubad को लकवा मार गया। अब लकवा मार गया तो अब सत्ता की बागडोर संभालेगा कौन? तो इसी का एक बेटा था जिस जो कि तीन वर्ष का था, उसे सुल्तान बनाया गया, जिसका नाम Samsuddin Qumars था। और यही सुल्तान अंतिम सुल्तान है गुलाम वंश का। तो याद रखेंगे कि गुलाम वंश का अंतिम सुल्तान Samsuddin Qumars था। बारह सौ सतासी में बलबन की मृत्यु हुई, बारह सौ नब्बे में kaikubad की मृत्यु हुई और बारह सौ नब्बे में ही सुल्तान बना ये Samsuddin Qumars. और बारह सौ नब्बे ईस्वी में ही समय पाकर जलालुद्दीन फिरोज ने इसकी हत्या करके गुलाम वंश की नामो निशान मिटा दिया और एक नए राजवंश की स्थापना किया जिसका नाम खिलजी वंश है। Samsuddin Qumars की हत्या करके एक नए राजवंश खिलजी वंश की स्थापना करना ही इतिहास में खिलजी क्रांति के नाम से जाना जाता है। इस तरह से गुलाम वंश समाप्त हुआ और एक नया राजवंश खिलजी वंश आ गया। तो अब जो वंश चल रहा है ये है खिलजी वंश, और आप लोगों को अब पढ़ना है खिलजी वंश। खिलजी वंश सन 1290 से लेकर 1320 तक चला। इसके संस्थापक जलालुद्दीन फिरोज खिलजी थे। अब एक बात आती है कि आखिर ये खिलजी कौन थे, इसके बारे में लेकर अलग-अलग इतिहासकार के अलग-अलग मत हैं। निजामुद्दीन अहमद कहते हैं कि खिलजी जो थे वह चंगेज़ खां के दामाद व कुलीन खां के वंशज थे। वहीं अन्य इतिहासकार कहते हैं कि ये तुर्क थे ही नहीं। फखरुद्दीन नामक एक इतिहासकार है, वो कहते हैं कि ये तुर्कों की ही चौंसठ जातियों में से एक थे, ये जो खिलजी थे। परंतु इन सभी में सबसे ज़्यादा मान्य जो है ये फखरुद्दीन के मत के ज़्यादा विद्वान समर्थन करते हैं कि ये लोग तुर्कों के ही चौंसठ जातियों में से एक जाति थे। लेकिन इनका खिलजी नाम क्यों पड़ा, इसका इतिहास जानने के पहले हम लोग कुछ चीज़ समझेंगे। भारत में आने से पूर्व ये लोग अफगानिस्तान के एक क्षेत्र में रहा करते थे। अफगानिस्तान में एक नदी है जिसका नाम हेलमंद है। हेलमंद नदी के तटीय क्षेत्रों में एक जगह हुआ करता था जिसको खिलजी के नाम से जाना जाता था। भारत में आने से पूर्व ये जो खिलजी थे वहीं पर रहा करते थे। संभवतः माना जाता है कि इसी के कारण इन लोगों का नाम खिलजी पड़ गया। इतिहास में खिलजियों की जो वंश, खिलजी वंश की स्थापना होती है, इसका महत्व केवल यही नहीं है कि ये एक गुलाम वंश की नींव को हटा दिया या उनको, उनका नामो निशान मिटा दिया, बल्कि इसका महत्व इस बात से भी है कि खिलजी वंश की स्थापना के बाद खिलजी वंश के आने से जो दिल्ली सल्तनत था उसका जो प्रसार हुआ दक्षिण, दूर दक्षिण तक हुआ। साथ ही साथ जातिवाद में कमी भी आई और एक मिथ था कि बिना धर्म के शासन नहीं चलाया जा सकता। खिलजियों ने यह साबित कर दिया कि बिना धर्म के किसी प्रशासन शासन को जीवित ही नहीं रखा जा सकता, बल्कि सहजतापूर्वक और सफलतापूर्वक चलाया भी जा सकता है। चला काफ़ी अच्छा। खिलजी वंश में हम लोग जानते हैं कि जो कि अभी तक सिर्फ और सिर्फ सल्तनत उत्तर भारत तक था, खिलजियों की देन है कि वह दक्षिण भारत तक भी गया।
खिलजियों की अगर हम बात करें तो ये सर्वहारा वर्ग का सुल्तान रहे। इसमें ये मंत भी चला गया कि किसी विशिष्ट वर्ग के लोग ही सत्ता कर सकते हैं, शासन कर सकते हैं। और खिलजी वंश साम्राज्यवाद और मुस्लिम विस्तार का युग था। उलेमाओं की इसमें जो हस्तक्षेप था वो कम से कम हुआ। आगे हम देखेंगे कि alauddin khilji किस तरह से खुद को स्वतंत्र से ही खलीफा के अधीन मानने से भी इनकार कर दिया, वह स्वतंत्र कर दिया अपने आप को, यानी खलीफा से भी स्वतंत्र खुद को कहता था। यानी इस तरीके से देखेंगे कि जो कि पावर थे, धर्म के प्रभाव था, वो कम हो गया। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में अब हम लोग पढ़ेंगे, जो कि इसके संस्थापक हैं। सन 1290 की बात है जब जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने गुलाम वंश के अंतिम शासक Samsuddin Qumars की हत्या कर शाइस्ता खां की उपाधि के साथ दिल्ली के गद्दी पर बैठा। यह अपना राज्याभिषेक दिल्ली में न कराकर किलोखरी के माध्यम में कराया और लगभग एक वर्षों तक दिल्ली नहीं गया। आपको क्या लगता है कि बलबनी वंश को समाप्त करके ये आसानी से शासन चला सकते थे? क्या उसके जो समर्थक थे बलबन के और उस वंश के जो जाने माने लोग थे वो इन्हें शासन चलाने देंगे आसानी से? नहीं। बलबन का एक भतीजा था जो कि कड़ामानिकपुर का सूबेदार था, जिसका नाम मलिक छज्जू था। जैसे ही इन्होंने इधर सत्ता की बागडोर संभाली, उसने वहां पर विद्रोह कर दिया। वह सुल्तान मुगीसुद्दीन की उपाधि भी धारण कर चुका था और अपने नाम से सिक्के और खुतबे भी पढ़वा चुके थे, सिक्के भी जारी कराए थे। जब उसने विद्रोह किया तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी उसके विद्रोह को दबाने के लिए एक योग्य और होनहार व्यक्ति को भेजा, जिसका नाम alauddin khilji था। ये alauddin khilji उसका भतीजा भी था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का, और दामाद भी था। ये मल्टी टैलेंटेड था और मल्टी काम के लिए यूज होता था। ये गया वहाँ और उसकी विद्रोह सफलतापूर्वक दबा दिया।
इसी बीच ईरान का एक धार्मिक फ़कीर थे जिनका नाम सीदी मौला था। वो दिल्ली आए, भारत आए और यहाँ आने के बाद लगभग दस हजार से अधिक अपने फॉलोअर बना लिए। साथ ही साथ उन्होंने नासिरुद्दीन महमूद की बेटी से शादी भी कर ली और अपना अब जो संबंध है सुल्तानों से जोड़ने लगे। उन्हें लगने लगा कि अब मेरे इतने फॉलोअर हैं तो मैं भी अब सुल्तान बन सकता हूँ, और इसे सुल्तान को मारने के और फिराक में लग गए। जब पता चली जलालुद्दीन फिरोज खिलजी को, इसने उनको पकड़ा और हाथी के पैरों तले कुचलवा दिया। यदि हम एक दो तीन अपवाद को छोड़ दें, बाकी जलालुद्दीन फिरोज निहायती शरीफ और अच्छे दिल का व्यक्ति था। एक Samsuddin Qumars की हत्या, दूसरी मलुक छज्जू के साथ विद्रोह को दबाना, और तीसरा ये सीधी मौला का घटना। इन तीनों को अगर छोड़ दें तो बाकी ये शरीफ, इसके कार्य शरीफ थे। ये हिंदुओं के प्रति उदार नीति रखता था और इसका कहना था कि मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ। चूँकि यह सुल्तान जब बना तब इसकी उम्र सत्तर वर्ष थी, तो इसने कहा कि मैं एक वृद्ध मुसलमान हूँ और किसी मुसलमान के खून बहाना मेरी आदत नहीं है। यानी सीधा सा तात्पर्य यह है कि यह चाहता था कि किसी व्यक्ति का या किसी मुसलमान का खून न बहे, मार कटना। जब ऐसा व्यक्ति सोच रखता है तो जाहिर सी बात है ये युद्ध और लड़ाइयों से बचेगा। सन बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में इसने रणथंभौर के किले पर आक्रमण किया। वहाँ लगभग छः महीने तक डेरा डाला रहा। राजस्थान के किले काफ़ी स्ट्रांग हुआ करते थे, बहुत मजबूत। अंततः यह सोचा कि आखिर भिड़ंत उड़ंत होगी, काफ़ी लोग मरेंगे, तो उसे ये छोड़ दिया और वापस लौट आया। तो इसीलिए कहा जाता है कि रणथंभौर अभियान इसका असफल रहा। सन बारह सौ बयानवे ईस्वी में इसने झाइन और मंडौर के किले को जीता और सन बारह सौ बानवे ईस्वी में ही मंगोल आक्रमणकाली हलाकू का पौत्र अब्दुल्ला लगभग डेढ़ लाख सैनिकों के साथ पंजाब पर आक्रमण कर दिया और आक्रमण करते हुए समाना तक आ गया। जब समाना तक आया तो इसे पता चली, तो इसने फिर से अपने मल्टी टैलेंटेड भतीजे को भेजा। ये alauddin khilji गया और उन लोगों को खदेड़ दिया।
इस विद्रोह से इस सफलता से काफ़ी खुश हुआ जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। समय बीता, मंगोलों के साथ समझौता हुआ और मंगोल यहाँ से जाने के लिए तैयार हो गए। परंतु चंगेज खां का एक नाती था जिसका नाम उल्गू खां था। वो अपने चार हजार समर्थकों के साथ यहीं पर रहने का फैसला किया और एक साथ इन सभी लोगों ने इस्लाम धर्म कबूल कर लिया। इन्हीं लोगों को रहने के लिए एक जगह की स्थापना की गई जिसे मुगलपुरी कहा जाता है। दिल्ली के समीप है मुगलपुरी और वहीं पर ये लोग रहे। आगे चलकर जलालुद्दीन फिरोज ने अपनी बेटी की शादी इसी उल्गू खां से कर दी, अलग बात है। सन बारह सौ बानवे ईस्वी में ही alauddin khilji ने अपने चाचा का अनुमति लिया, यानी सुल्तान की अनुमति ली और जाकर भिलसा पर आक्रमण कर दिया। भिलसा पर आक्रमण के बाद इसे काफ़ी ज़्यादा धन प्राप्त हुआ। जब ये धन आया तो लाके सुल्तान को दिया, ये काफ़ी खुश हुआ। सुल्तान काफ़ी खुश हुआ, वाह ये तो बड़ी अच्छा काम किया तूने। फिर आगे क्या हुआ कि सन बारह सौ बानवे ईस्वी की ही बात है, ये दरअसल कड़ामानिकपुर जब छज्जू की विद्रोह को दबाया गया था उसी समय से ये कड़ा मानिकपुर का सूबेदार हुआ करता था alauddin khilji. इसको उड़ते उड़ते पता चली कि देवगिरी में अपार धन था। अब क्यों alauddin khilji, देखिए जलालुद्दीन फिरोज खिलजी जो था वह तो नेक निहायती नेक दिल इंसान था, तो वो लड़ाई झगड़े और ज़्यादा महत्वाकांक्षी तो था नहीं, लेकिन उसका भतीजा काफ़ी महत्वाकांक्षी था। इसके बड़े बड़े सपने थे, ये पूरा विश्व फतह करना चाहता था। लेकिन ये कहीं भी जीत करने के लिए पूरा सेना लेकर नहीं जा सकता, क्योंकि सुल्तान तो था नहीं। इसके पास ये सूबेदार था, इसके पास जो सेना थी सात हज़ार आठ हज़ार वही सेना लेकर जा रहा था और हर जगह विजय तो प्राप्त हो नहीं सकती थी। तो इसके पास एक ऑप्शन था, दो ही ऑप्शन था। ऐसा तभी हो सकता है जब ये सुल्तान बने, और सुल्तान ये तब बनेगा जब तत्कालीन सुल्तान की मृत्यु हो जाए, और उनकी मृत्यु दो ही तरीके से हो सकती है, या तो वो अपनी मौत खुद मर जाए या ये नेक काम ये खुद कर दे। परंतु यह काफ़ी चालाक, समझदार और योग्य व्यक्ति था। ये सोचा कि सुल्तान को मारना तक ही सफलता का मंत्र नहीं है, यदि मैं मार भी देता हूँ तो मेरे पास एकदम स्ट्रोंग सेना चाहिए, मेरे पास अपार धन चाहिए जिसके दम पे मैं कहीं जाके लड़ सकूं, सैनिकों को वेतन दे सकूं। ये सारी चीज़ें इसके दिमाग में चल रही थी।
फिर इसने निर्णय किया कि पहले हम अमीर बनेंगे, धन लूटेंगे, और इसी लूट के उद्देश्य से उसने दक्षिण भारत में लूट करना प्रारंभ किया। आप लोगों को पता होगा कि दक्षिण भारत सोना चांदी जेवरातों से परिपूर्ण हुआ करता था, और ऐसा इसलिए क्योंकि उत्तर भारत में तो कई आक्रमणकारी आकर लूट कर गए थे, वहाँ पर तो धन कमी हो चुकी थी, लेकिन इधर कोई अभी तक लूटा नहीं था, तो ये सोचा कि इधर। और एक बात है कि भारत में ऐसे गद्दार, भारत जो था ऐसे गद्दारों से भरा पड़ा था जो थोड़ी थोड़ी सी जानकारी के लिए, ऐसे थोड़ी थोड़ी फ़ायदों के लिए ऐसी ऐसी जानकारी लीक कर देते थे जिससे देश संकट में पड़ जाता था। वैसे ही एक व्यक्ति से पता चला इसको कि alauddin khilji, यदि आप चाहते हैं बहुत सारा धन की प्राप्ति हो आप पे, तो आप इधर उधर कहाँ लूट कर रहे हैं, जैसे इसने भिलसा पर किया, जहाँ मंदौर पर किया। आपको यदि असली धन का खजाना चाहिए तो आप आइए देवगिरी। उस समय देवगिरी का राजा रामचंद्र देव था और वो काफ़ी मजबूत शासक भी था, उसको हरा पाना इतना आसान भी नहीं था। हुआ ये कि अलाउद्दीन ने दिमाग लगाया कि मेरे पास आठ हज़ार सेना है, यदि अगर मैं सुल्तान से अनुमति लेने जाऊं तो ज़रूरी नहीं कि सुल्तान मुझे अनुमति दे दे और सहयोग दे दे। तो इस आठ हज़ार सेना को देखिए किस तरह से अपने दिमाग पर का खेल करता है। वहाँ पर सेना काफ़ी ज़्यादा थी, इसने क्या किया, अपना आठ हज़ार सेना लेकर चल दिया देवगिरी की ओर। आप देख सकते हैं कि जो कड़ामानिकपुर है कि आपको लगभग उत्तर के उत्तर पूर्व एरिया में पड़ेगा और ये आपका देवगिरी महाराष्ट्र दक्षिण में पड़ेगा। ये यहाँ से सेना लेकर अपने आठ हज़ार सेना के साथ चल दिया। इसके पास एकदम बहुत तगड़ा प्लान था। हुआ ये, यहाँ से चल गया और अफवाह उड़ाते गया कि मैं आठ हज़ार सेना लेकर मेरे साथ आ रहा है और बारह हज़ार सेना मेरे पीछे आ रही है। ये बात पता चली गुप्तचरों से, वहाँ के राजा को पता चल गई कि आप पर आक्रमण alauddin khilji करने आ रहा है, लगभग आठ हज़ार सेना आगे है और पीछे बारह हज़ार सेना है लेकर। तो कहा क्या डर है, आने दो, पहले आठ हज़ार को मारेंगे फिर बारह हज़ार वालों को मारेंगे। लेकिन ये इसकी चाल थी। आठ हज़ार सेना लेकर चला। जब ये देवगिरी पहुंचने वाला था तो वहां से कुछ दूरी पहले पर अपने एक हज़ार सेना एक सेनापति के साथ छोड़ दिया और ये सेनापति से कहा, आदेश दिया कि जब हम वहाँ पर युद्ध हो जाएगा, शुरू होगा, उसके बाद आप लोग एक हज़ार सेना लेकर उछलते कूदते और एकदम जोश के साथ हल्ला शोर मचाते इस तरह से आना कि जैसे उन लोगों को लगे कि बारह हज़ार सेना आ गई।
हुआ ये उधर ये सात हज़ार सेना लेकर चल गया, एक हज़ार पीछे रह गया और लड़ाई युद्ध होने होने लगा उधर। अभी उधर के वीर कुछ लड़े ही थे कि तब तक ये एक हज़ार सेना उछती उछलती कूदती और तहलका मचाते हुए चल दी। जब उन लोगों को पता चला कि इतना शोर शराबा से आ रही है तो उन लोगों को लगा कि बारह हज़ार सैनिक आ गए। तो अभी इन्हीं लोगों से सात हज़ार से ये नहीं निपटा था कि तब तक वो लोग भी अब लग कर देवगिरी के सेना लगे भागने। इस तरह का से दिमाग का इस्तेमाल करते हुए alauddin khilji ने वहाँ विजय प्राप्त कर ली। सन बारह सौ छियानवे की बात है, ये हुआ। अब इसने देवगिरी को तो जीत लिया, वहाँ से इसे इतना धन प्राप्त हुआ, इतना धन प्राप्त हुआ कि इसके आने वाले कितने सुल्तान इस धन का उपयोग करते रहेंगे, परंतु ये धन वो सुल्तान को देने वाला नहीं था क्योंकि बिना बताए हुए आया था। यहाँ से धन ले गया, वहाँ जब ले गया तब उनको पता चल गया सुल्तान को। अब सुल्तान को पता चल गया इसके पास तो धन हो गया था, तो अब इसका अगला टारगेट था सुल्तान की हत्या। इसने अपने भाई अलमास बेग के साथ मिलकर सुल्तान को मारने का षड्यंत्र किया। इसका भाई अलमास बेग सुल्तान के साथ वहाँ रहता था दिल्ली में। अब हुआ ये कि वहाँ किसी तरह पता चल गया कि आपसे अनुमति लिए बिना अलाउद्दीन देवगिरी पर आक्रमण कर दिया और बहुत सारा धन लूट कर लेकर आया है। तो इसने अपने भाई से कहलवा दिया, सुल्तान के भाई के जरिए सुल्तान से कहलवा दिया कि इससे मुझसे गलती हो गई है, अब अगली बार से ऐसी गलती नहीं होगी। तो कहा हाँ, तो सुल्तान नेक दिल था, उन्होंने कहा कि हाँ गलती हो गई है, अपना बालक है, छोड़ दीजिए, माफ़ कर दीजिए। और अपने भाई से ये भी कहलवाया, जो कि इसके षड्यंत्र का हिस्सा था, कि मैं सुल्तान से अकेले मिलना चाहता। उसने कहा इसके भाई ने कि हाँ सुल्तान आपसे अलाउद्दीन अकेले में मिलना चाहता है। ये लोग आए, आप जानते ही हैं दिल्ली से यदि आपको कड़ा मानिकपुर आना है तो यमुना नदी हेलिए और लगभग आ जाइए। जब वो आए तो इधर alauddin khilji सेना लिए खड़ा था और इधर वो लोग नाव से पार कर रहे थे, आ रहे थे। तो उसके जो साथी थे, जो उसके साथ अन्य तुर्क अन्य अमीर आए हुए थे, उन्होंने इसे सुल्तान की आगाह किया कि सुल्तान हो न हो कहीं alauddin khilji आपके साथ छल कर दे। परंतु फिर इसने, इसके भाई ने अलमास बेग ने उसे कहा कि सुल्तान अपना बालक है, अकेले मिलने को कह रहा है, क्या दिक्कत है? तो कहा कि सेना के साथ। तो फिर अलमास बेग ने कहा हाँ वो सेना तो आपकी स्वागत के लिए खड़ी है। तो कहा अच्छा ठीक है। सुल्तान गए मिलने और वहीं पर अकेले में अकेले में अकेले अकेले में इनका काम तमाम कर दिया, सर से धड़ अड़ा कर दिया और भाले की नोक पर सुल्तान की खोपड़ी को रखवा के दूर दूर तक दौड़वा दिया alauddin khilji ने, जिससे पता चल जाए कि अब सुल्तान की मृत्यु हो चुकी है, अब अगला सुल्तान कौन है? alauddin khilji. इसकी एक समस्या तो सिद्ध हुई, इसकी एक समस्या खत्म हुई, परंतु दिल्ली में एक और समस्या उत्पन्न हो गई। वहाँ पर जो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के तीन बेटे हुआ करते थे, खान खाना, अरकली खां और कद्र खान। कद्र खां की माँ ने उसे सुल्तान बना दिया। अब अलाउद्दीन के लिए एक और समस्या पैदा हो गई। परंतु ये क्या किया, अभी ये कुछ सोच ही रहा था उन लोगों को करने के लिए, तलक दूसरा उसका बेटा अरकली खां विद्रोह कर दिया। जब इन लोगों के आपस में ही फूट हो गई, इसी का इस्तेमाल किया, दोनों को साइड किया और खुद सुल्तान 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे ईस्वी को यह सुल्तान बन गया। बलबन के लाल महल में इसने अपना alauddin khilji ने राज्याभिषेक करा लिया। इसके राज्याभिषेक पर इतिहासकार बर्नी का कहना है कि अभी शहीद सुल्तान फिरोज खिलजी के मस्तक से रक्त टपक ही रहा था कि शाही चंदोबा alauddin khilji के माथे पर रख दिया गया। इस तरह alauddin khilji दिल्ली का अगला सुल्तान बना। इसने अपना राज्याभिषेक बलबन के ही लाल महल में दिल्ली में करवाया और अब जो सुल्तान है वो है alauddin khilji. इसके बारे में हम लोग फिर अगले वीडियो में पढ़ेंगे। तो यहाँ तक कहानी आप लोगों को आई होप समझ आया होगा। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के बारे में लगभग सब पॉइंट हमने क्लियर कर दिया। यदि आप चाहें तो अभी तक जितना आपने पढ़ा है उसमें से आप लोग क्वेश्चन उठाकर देख सकते हैं कितना बनता है कितना नहीं बनता है। मुझे उम्मीद है लगभग नब्बे पंचानवे प्रतिशत तक आप लोग सवाल सॉल्व कर लेंगे। चलिए तब तक के लिए बाय, फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में।